नमस्कार दोस्तों, pcNdroid में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको virtual dj के टॉप 5 शॉर्टकट की के बारे में बताऊंगा, जो आप यूज करके virtual dj को और भी आसानी से यूज कर पाएंगे और भी आसानी से डीजे मिक्सिंग कर पाएंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं जरूर बताना चाहूंगा, इन सभी शॉर्टकट की के बारे में आप virtual dj यूजर जरूर जानते होंगे। आप सेटिंग में जाके यहाँ पर देख सकते हैं, आपको सारी की सारी शॉर्टकट की मिल जाएंगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पर यूज करके दिखाऊंगा टॉप 5 शॉर्टकट की जो आप यूज कर सकते हैं एंड आसानी से आप virtual dj को यूज कर सकते हैं एंड डीजे को मिक्सिंग कर सकते हैं। तो आइए वीडियो देख लीजिए। सबसे पहले शॉर्टकट कीज है ALT plus space. ये एक मिक्स now shortcut keys है। अगर आप virtual dj में दोनों साइड कोई भी पर्टिकुलर सॉन्ग मिक्सिंग करते हैं तो इस की की मदद से आप आसानी से सॉन्ग को मिक्सिंग कर पाएंगे। एग्जाम्पल में मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह से आप मिक्सिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इन दोनों शॉर्टकट की को यूज करके आप आसानी से virtual dj में मिक्सिंग कर पाएंगे। जो virtual dj में किसी भी पर्टिकुलर सॉन्ग को एक साथ मिक्सिंग करना बहुत ही मुश्किल काम है, इस की की मदद से आप आसानी से virtual dj में सॉन्ग को मिक्सिंग कर सकते हैं। और हमारा सेकेंड जो शॉर्टकट की है number plus and number minus. तो इस की की मदद से आप किसी भी पर्टिकुलर सॉन्ग को आसानी से स्पीड कर पाएंगे एंड स्पीड को स्लो कर पाएंगे। मैं एग्जांपल में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से आप इस की को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से किसी भी सॉन्ग को आप आसानी से स्पीड कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं तो आपका सॉन्ग जो है थोड़ा स्पीड में प्ले हो तो इस तरह से आप सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं स्पीड में। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट जो virtual dj shortcut की है वो है टैब की। जी हाँ दोस्तों, आपके कीबोर्ड में अगर आप टैब की क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका जो डेक है ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, मैं जैसे टैब की क्लिक करता हूँ तो ए डेक से यहाँ पर बी डेक में ऑटोमेटिक चेंजेस हो रहा है। तो इस तरह से आप डेक को चेंज कर सकते हैं एंड आसानी से डीजे मिक्सिंग कर सकते हैं, या फिर आप आसानी से प्ले एंड पॉज कर सकते हैं ये टैब की यूज करके। सो ये भी एक अच्छा यूजफुल टैब की है जो आपको virtual dj में यूज करना चाहिए डीजे मिक्सिंग के समय।
और दोस्तों virtual dj के नंबर 4 शॉर्टकट की है पी बटन। जी हाँ, इस बटन की मदद से आप सॉन्ग को इजीली प्ले एंड पॉज कर सकते हैं। आप जैसे कि देख पा रहे हैं, अगर आप किसी भी पार्टिकुलर सॉन्ग को इस तरह से मिक्सिंग करते हैं या आप चाहते हैं कि ये सॉन्ग ऑटोमेटिकली पॉज हो जाए तो आप इजीली पी बटन क्लिक करके पॉज कर सकते हैं एंड पी बटन क्लिक करके प्ले भी कर सकते हैं। इसके लिए आप स्पेस बटन भी यूज कर सकते हैं जो प्ले एंड पॉज होता है। तो ये भी एक शॉर्टकट की है virtual dj की। एंड दोस्तों हमारा लास्ट एंड नंबर 5 जो शॉर्टकट की है वो है CTRL+F। इस शॉर्टकट की मदद से आप आपकी कंप्यूटर में जो सॉन्ग है इसको आप फाइंड कर सकते हैं, इजीली सर्च कर सकते हैं इस तरह से, जैसे कि देख पा रहे हैं। तो इसकी मदद से आप किसी भी सॉन्ग को आसानी से सेंड कर सकते हैं। जस्ट आपको CTRL+F click करना होगा, इससे आप सॉन्ग को आसानी से सर्च कर पाएंगे एंड आप इजीली प्ले कर पाएंगे आपके डेक पर। तो ये भी काफी अच्छा एक यूजफुल एक शॉर्टकट की है। दोस्तों मैंने आपको बता दिया है virtual dj के शॉर्टकट की के बारे में जो टॉप 5 शॉर्टकट कीज है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद जरूर आगे होगा। इस वीडियो के बारे में अगर आपको सवाल या सुझाव बताना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आपको virtual DJ mobile tips and tricks या कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में आपको वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।